आज बड़ी चर्चा का दिन है, इस पर बात करने के लिए हमारे साथ हैं Navneet Rana, जो सांसद हैं महाराष्ट्र से। मैडम, ये बताइए कि अब विपक्ष का आरोप है कि संविधान की जो कॉपियां दी गई हैं उसमें से दो शब्द हटा दिए गए हैं, सेक्युलर और सोशलिस्ट, क्या जरूरत पड़ गई इसकी?
अभी अपोजिशन को कुछ मिला नहीं है, महिलाओं को अधिकार मिल रहा है, तो मुझे लगता है ख्याली पकौड़े बोलते हैं, भजिए, वो बनाना शुरू कर दिए हैं, क्योंकि ये कर नहीं सके वो मोदी जी ने करके दिखा दिखा रहे हैं। और आज बिल पे चर्चा भी होगी और पास भी हो जाएगा, तो इन्हें कुछ दिमाग में आ नहीं रहा है। एक तो खिचड़ी बोलते हैं हम, तो वो खिचड़ी बन रही है अभी इनके दिमाग में। तो मुझे लगता है they don't have any other subject, उनके पास कोई ऐसी लाइन या कोई मुद्दा रहा नहीं है जिसके ऊपर वो ठोस खड़े होकर उस पर जवाब पूछ सकें आ, सरकार को। इसलिए कुछ ना कुछ तो बनाना, तो पकौड़े बना लेते हैं।
तो यही आरोप वो लगा रहे हैं कि भाई चुनाव आ रहे हैं इसलिए कुछ नहीं मिल रहा है, तो बिल ले आओ, भले ही पास कभी भी हो और उसके बाद इम्प्लीमेंट कई साल बाद हो।
उनकी सरकार में भी बहुत सारे चुनाव देखे हम हम देशवासियों ने, तब क्यों नहीं ले आए, तब क्यों नहीं इन्होंने सदन में लाए, तब क्यों नहीं इन्होंने लोकसभा में लाए, तब क्यों नहीं महिलाओं को देने के अधिकार देने के लिए इन्होंने चर्चा पे सभी महिलाओं को निमंत्रण दिया, तब क्यों नहीं कर पाए? तुम नहीं कर पाए और वो कर रहे हैं, इसी का ही प्रॉब्लम है उनको।
sonia gandhi जी का कहना ये हमारा बिल है।
मैं तो तब मानती, मैं तो इस देश की महिला हूँ, मैं तब मानती अगर कोई ऐसा ऑपोजिशन बोल रहा है कि हमारा बिल है, जब इनके राज्य में वो पास हो जाता, इनके राज्य में महिलाओं को अधिकार मिल जाता, इनके राज्य में 180 महिला ये पार्लियामेंट में विराजमान हो जाती, तब मैं मानती ये उनका बिल है। आज जिनकी गवर्नमेंट में हम बैठे हैं और जिनकी गवर्नमेंट ने ये बिल लाया है, जिनकी गवर्नमेंट में ये बिल पे चर्चा होगी, जिनके गवर्नमेंट में ये बिल का पास होगा, उनका ये बिल रहेगा, ये तो निश्चिंत है।
संसद में आपको बोलने का मौका मिल रहा है, तैयारी पूरी है?
देखिए, मैं महिला हूँ, मेरा अधिकार तो मैं लेना जानती हूँ, तो मैं ज़रूर चाहूँगी कि इस देश की महिला, मेरी जैसी साधारण परिवार को बिलोंग करने वाली महिला को, महिला की आवाज़ वहाँ पर 100 परसेंट आज तक उन्होंने मौका देते आए हैं और आगे भी मिलेगा, और आज भी महिलाओं के अधिकारों के लिए 100 परसेंट मैं पार्लियामेंट में बोलूँगी।
लड़ाई भी होगी और संसद में इस पर चर्चा भी होगी। कैमरा पर्सन प्रवीण दीक्षित के साथ मनोज्ञा लोईवाल, दिल्ली, ABP news.